Hello guys welcome to Charapona Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन के केस में बहुत सारे सस्पेक्ट के अंदर पुलिस भी एक सस्पेक्ट था। और ये तो आपको अच्छी तरीके से पता है कि कैसे सुशांत सिंह राजपूत की केस और कैसे दिशा सालियन की केस, दोनों केस में पुलिस का, यानी Mumbai Police का एक बहुत लार्ज भूमिका था। यानी 2020 में Mumbai Police भी बहुत ईमानदारी से अपना ड्यूटी निभाया था, जो कि दिशा सालियन और सुशांत सिंह राजपूत के केस में जितने सारे प्रूफ्स थे सब कुछ मिटाने की कोशिश किया बहुत अच्छी तरीके से उस टाइम की पुलिस वाले ने। पर फिलहाल जो खबर हम लोगों के सामने आ रहा है, ये सुन के आपको लगेगा कि अरे मेरा कान तो सही है ना। तो कुछ ऐसा ही खबर फिलहाल सुशांत सिंह राजपूत दिशा सालियन की केस में निकल के आ रहे हैं, जो सुन के शायद ही आपको यकीन हो। तो वो खबर क्या है? वो खबर यही है कि अल्टीमेटली दिशा सालियन की केस में Mumbai Police के तरफ से खुद कहा गया, यानी Mumbai Police की हायर अथॉरिटी के तरफ से कहा गया है कि सुशांत और दिशा सालियन की केस में पिछला जो इन्वेस्टिगेशन हुआ था वो इन्वेस्टिगेशन में बहुत सारे डिफॉल्ट थे और इस बार जो एसआईटी की टीम गठन किया गया है, जो एसआईटी की जांच पड़ताल चल रहा है, तो इसके अंदर एक फ्रेश इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए दिशा सालियन की केस में अल्टीमेटली, ताकि सच बाहर आए और जो एग्जैक्टली दोषी है उनको हम पकड़ के कानून के हिसाब से उनको सजा दिया जाए। और यही एक सबसे बड़ी बात हमें अल्टीमेटली तीन साल बाद सुनने के लिए मिला Mumbai Police की मुंह से। जी हां दोस्तों, सही सुन रहे हैं आप कि आज Mumbai Police के तरफ से मदद किया जा रहा है दिशा सालियान और सुशांत सिंह राजपूत की केस का खुलासा करने के लिए ये केस में, ताकि दोनों को जस्टिस मिले, यानी सही से एक फ्रेश इन्वेस्टिगेशन होके, फ्रेश प्रोब होके, ताकि सही प्रमाण के साथ उन दोनों को जस्टिस दिया जाए। ऐसा ही कुछ प्रयास चल रहा है। कहीं ना कहीं आप लोगों को लग रहा है कि ये तीन साल के अंदर ऐसा क्या हो गया है जिस वजह से इतने सारे चेंजेस आ गए हैं। जो पुलिस को हम इतना दिन से बदनाम कर रहे थे वो ही पुलिस आज ऐसा काम कर रहे हैं। डेफिनेटली जैसे कि मैंने हर वीडियो में आप लोगों को लगभग एक आइडिया दिया था कि जो सरकार में होते हैं वो हमेशा स्टेट पुलिस को इस्तेमाल करते हैं। सरकार की कोई घोटाला हो, कुछ भी हो, कोई स्कैम वगैरह कुछ भी हो, सब किसी के अंदर सरकार जब फंस जाते हैं, जब गला तक सरकार की डूब जाते हैं, तब सरकार पूरी प्रेशर से पुलिस के माध्यम से उस जगह से खुद को मुक्ति दिलाता है। और वो ही हुआ था 2020 में आदित्य ठाकरे और उद्धव ठाकरे की सरकार के माध्यम से। पर फिलहाल महाराष्ट्र में शिंदे सरकार है और डेफिनेटली शिंदे सरकार ने यह अनाउंस कर दिया बहुत दिन पहले कि दिशा सालियान की केस में एसआईटी गठित हो, देवेंद्र फडणवीस जी भी ये ऐलान कर दिया कि एसआईटी गठित होंगे और अगर उन दोनों के साथ कुछ बुरा हुआ तो फिर सही प्रमाण लेके उन दोनों को जस्टिस भी दिलाया जाएगा। और जो काम फिलहाल बहुत ही सही तरीके से हो रहा है, क्यों? क्योंकि सरकार की नीयत साफ होना चाहिए और शिंदे सरकार ने यह प्रमाण कर दिया अपने कामों के माध्यम से कि शिंदे सरकार की नीयत साफ है, तभी ना जाके इतनी बड़ी एक कदम ले पाए। आज शिंदे सरकार ने यह प्रमाण कर दिया कि जिस Mumbai Police को तमाम देश के लोग गाली देते थे, वो Mumbai Police की टीम ऐसा नहीं है। अल्टीमेटली Mumbai Police को भी काम करना आता है और जो कि आज हमें देखने के लिए मिल रहा है कि सुशांत और दिशा सालियान की केस में Mumbai Police खुद चाह रहे हैं कि एक फ्रेश इन्वेस्टिगेशन हो। तो अल्टीमेटली दोस्तों ये न्यूज सुन के आपको क्या लग रहा है कि क्या सच में ही Mumbai Police दिशा सालियान और Sushant Singh Rajput की केस को सॉल्व करने के लिए मदद करेंगे, या फिर इसके पीछे कोई बहुत बड़ा पॉलिटिकल गेम है? जो भी हो आपका ओपिनियन डेफिनेटली कमेंट सेक्शन पे कमेंट जरूर करिएगा। तो मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे, टिल then सबको ही खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।